हेलो एवरीवन, आज क्लास ट्वेल्थ के लिए एक आर्टिकल राइटिंग हम करने जा रहे हैं, that is of the five marks. ये पंद्रह बीस टॉपिक ही होते हैं बेटा मेन मेन, जिनकी आप रिवीजन कर लो, थोड़ी प्रैक्टिस कर लो तो वही घूम फिर कर आ जाते हैं, इनकी आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो in this regard we are going to do our first article, that is the indoor pollution. You are Kamal and Saroj, आप बॉय हो तो कमल एंड गर्ल हो तो Saroj. You suddenly realise that indoor air pollution is also a potential health hazard. आपने सडनली रियलाइज़ किया, समझा कि इंडोर एयर पोल्यूशन है, जो घर के अंदर जो एयर पोल्यूशन होता है वो भी क्या है, एक पोटेंशियल हेल्थ हेजार्ड है, मीन्स छिपी हुई उसमें भी सेहत को नुकसान पहुंचाने की पॉसिबिलिटीज़ है। You decide to write a article about it. आपने डिसाइड किया कि आप आर्टिकल लिखोगे इसके बारे में फॉर योर स्कूल मैगजीन, ठीक है। Taking clues from the following verbal inputs along with your own ideas write an article. ये ज़रूरी नहीं कि आपको क्लूज दिए हों, बट यहाँ पर दिए हुए हैं तो you can take help from them. देखो यहाँ पर सोर्स दे रखे हैं Indoor Pollution के सोर्स, यानी कि इंडोर घर के अंदर भी पोल्यूशन कहाँ से आ जाता है, सिगरेट पाइप, सिगार, बीड़ीज, पॉल्यूटेंट, तम्बाकू, स्मोक, ठीक है। तो इसमें साथ में बता रखा है don't smoke, don't allow others to smoke, खुद भी स्मोक ना करो, दूसरों को भी अलाउ ना करो। तीसरा क्या है, सेकंड का क्या है यहाँ पे, source pets like dogs, cats and birds. कहीं क्या है कबूतर वगैरह को या पैरट्स को, डॉग्स को, कैट्स को, डॉग्स तो मोस्टली ही रखते हैं, ये भी रखते हैं। और ये भी क्या है कीटाणु वगैरह फैलाते हैं और मीन्स इनके बॉडी में से कुछ ऐसे निकलते हैं जो एयर पोल्यूशन का सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, एलर्जीज होती है कुछ तरह की, ठीक है। बर्ड्स एक्सक्रीटा जो कुछ भी वो मल मतलब छोड़ते हैं। Action, avoid pets it's possible, do not allow them to into at least कहाँ बेडरूम में तो अलाउड ना करें। थर्ड क्या है, beds and furnishing pollutants, dust mites, जो जैसे हमारे कई बार सोफे होते हैं, बेड के गद्दे होते हैं, इतनी डस्ट उनके अंदर होती हैं, वो डेली हमें क्या करनी चाहिए, साफ़ करनी चाहिए। Changes beds and mattress regularly और dry them in sunlight periodically. जब भी, भी आपको वीक में फिफ्टीन डेज़ में टाइम लगे, आपको उनको क्या करना चाहिए, सनलाइट्स के अंदर अच्छे से रख देना चाहिए। और जो पेंट्स होते हैं घर में, वाइट वॉश करवाते हैं, क्लींजिंग प्रोडक्ट होते हैं, कुछ भी फिनाइल है या बाथरूम क्लीनर्स हैं, एयर फ्रेशनर है, मॉस्किटोज कॉइल्स है, रेपेलेंट्स हैं, ये सब भी किस चीज़ का सोर्स है, Indoor Pollution का सोर्स है बेटे, ठीक है। और volatile and semi volatile organic compounds and toxicants avoid if possible, और ventilate room during after use. जब हम कोई पोछा वगैरह लगाते हैं फिनाइल का या मॉस्किटोज़ को भगाने के लिए गुड नाइट वगैरह लगाते हैं, ये सब भी एयर पोल्यूशन के का रिस्पॉन्सिबल है। कहीं तो इवन वो ये बोलते हैं कि मुझे तो इससे एलर्जी होती है, ठीक है। तो ये आपको फोर दे रखे हैं, इसके बेस पे ये देखो आगे क्या है? ये Indoor Air Pollution का आपका पूरा पैराग्राफ है, आर्टिकल है। We are all aware, all aware of the fact that the outdoor air pollution does badly affect one's health, कि हमारी हेल्थ को ये बैडली इफेक्ट करता है indoor pollution, but outdoor pollution, but only a few of us, लेकिन हम में से कुछ ही अवेयर है कि Indoor Pollution जो होता है can also be a potential health hazard, कि ये भी एक पोटेंशियल हेल्थ हैजार्ड हो सकता है। It is so it is so because eighty percent of our time is spend indoor, क्योंकि हमारा जो अस्सी प्रतिशत टाइम है वो घर में ही बीतता है। Poor indoor air quality is the source of many disease, यानी कि जो हमारे अंदर हवा, घर में हवा आने की क्वालिटी है उसके ऊपर क्या डिपेंड करता है, कौन कौन सी डिजीज़ है। अस्थमा, हमें सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, लंग्स में, फेफड़ों में प्रॉब्लम हो जाती है, लंग्स एलिमेंट हो जाती है, एलर्जिक रिनाइटिस, लगातार जुकाम, छींकें आना किसी भी चीज़ से, और साइनाइटिस, ये भी एक बीमारी है, ठीक है। पीपल सफरिंग फ्रॉम अस्थमा और ब्रोंचाइटिस सफर्ड द मोस्ट, ये रेस्पिरेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम है कि जो एयर पोल्यूशन के प्रॉब्लम वाले डिजीज वाले जो पेशेंट है उनको अस्थमा रहता है। Old people who have to indoors may suffer from pollution related lungs disease, जो ओल्ड पीपल हैं, बुजुर्ग लोग हैं जो घर के अंदर रहते हैं, उनको भी लंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाती है। There are many indoor pollutants, जो पॉल्यूटेंट्स जो पोल्यूशन करते हैं उनको पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल सिगरेट और the pipe smoking in the room pollutes the inside air. जो कई घरों में क्या होती है, बीड़ी सिगरेट पीने की आदत होती है या पाइप पीने की आदत होती है, हुक्का भी जिसको कहते हैं, तो ये सब भी क्या करते हैं, अंदर की घर की हवा को ख़राब करते हैं। Pets like dogs, cat are also the source of many allergens, सब बहुत तरह की एलर्जीज का कारण बनते हैं जो पेट्स होते हैं। एयर्स फ्रेशनर, हवा को फ्रेश करने के लिए हम ऐसे ही रूम में स्प्रिंकल करते रहते हैं। मॉस्किटो कॉइल्स, रेपेलेंट्स, पेंट्स, अभी हमने पीछे डिस्कस किया था वही सब है। Cleansing product also impurify the air. Dust mites in the beds and the furnishing also cause many all allergies. ये जो डस्ट छिपी रहती है बेड में, गद्दों में, कहीं भी, वो भी सब कारण है एलर्जीज का। Those who use stove, और जो लोग स्टोव वगैरह यूज़ करते हैं, heater inside the room, add carbon dioxide to the carbon monoxide to the air. Air, air में क्या आ जाती है, उसमें हवा में कार्बन मोनोऑक्साइड गैस आ जाती है, which is bad for our health, और जो हमारी हेल्थ के लिए क्या होती है, बड़ी बेकार होती है। We can do much to reduce the level of indoor air pollution. अब लास्ट में क्या है, पैराग्राफ में आपने सॉल्यूशन बताना है कि हम भी बहुत कुछ कर सकते हैं रिड्यूस होता कम करने के लिए जो लेवल है वो एयर पोल्यूशन का। We need to check out check our habits, बस हमें क्या ज़रूरत है अपनी हैबिट्स को चेक करें, like smoking and cooking indoors, घर के अंदर ही खाना पकाते हैं, किचन में प्रॉपर से हम यूज़ नहीं करते चिमनीज़ वगैरह। We should avoid pets और at least do not allow them to come into our bedrooms. We should change beds and mattress regularly. We should prevent and repair leaks. Only individual efforts can also help reduce their air pollution, whether it is outdoor or indoor. कहते हैं इंडिविजुअल जो uh, है ना, एक अकेला इंसान, हर एक आदमी खुद अपने अपने घर में अपना ख्याल रखे, अपनी आदतों को क्या है रिमूव करे, तो ये सब प्रॉब्लम क्या है सॉल्व हो सकती है बेटा। Then you will listen it carefully and revise also.